मैंने सवाल आपसे पूछा था कि बहन जी नजर क्यों नहीं आ रही हैं, इस सवाल का जवाब देने के बजाय आपने सब गिना दिया।
और ऐसे और
मैं दोबारा से इस सवाल पर लौटूँगी, लेकिन Pradeep Jain Aditya जी, अभी Sudhanshu Trivedi जी की ओर से जिक्र किया गया कि मौजूदगी दर्ज कराने के लिए, ठीक है, ठीक है,
नहीं नहीं हम हम हमारे पास ऐसे स्पेसिफिक सैकड़ों उदाहरण हैं, अगर उसका जवाब दे दें तो।
चित्रा जी, मैं ये
लौटूँगी। मौजूदगी दर्ज कराने के लिए Congress पार्टी सिर्फ चुनावी मैदान में है।
नहीं चित्रा जी, ये जो तीनों दल हैं उत्तर प्रदेश के विनाश के लिए जिम्मेदार हैं। आज से 32 साल पहले जब हमारा उत्तर प्रदेश Congress शासित प्रदेश था, तो आप याद करिए मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कानपुर को कहा जाता था। अलीगढ़ के अंदर पीतल का उद्योग, हमारे रानीपुर टेरिकॉट, महोबा के अंदर खादी का उद्योग, चित्रकूट के अंदर ग्लास फैक्ट्री, ये तीनों दल बारी बारी से आए और इन्होंने उत्तर प्रदेश के विकास को लूटने का काम किया। आज मैं पूछना चाहता हूं कि तीनों दलों में से किसी ने भी उत्तर प्रदेश के अंदर रोजगार के लिए काम किया? चाहे तीनों दलों के हम नाम बदल दें, लेकिन कोई भी दल रोजगार के मुद्दे पर आज तक युवाओं को रोजगार नहीं दे पाया। किसी भी दल ने कानून व्यवस्था, जो शराब माफिया, जो रेत माफिया, जो भू माफिया तीनों दलों में थे, आज वो दल बदलकर फिर सत्ता में बैठे हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी होती है कि नदियों की आत्मा को मत नोचो, रेत निकाली जाती है। भू माफिया कब्जा हर जगह कब्जा कर रहे हैं। जिस तरह से एनसीआरबी का ग्राफ है, हर दिन उत्तर प्रदेश में आज भी, चाहे बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही हो, समाजवादी पार्टी की सरकार रही हो या भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जो अपने आप को ठोको और कुचलने वाली सरकार कहती है, एक दिन में 10 से लेके 12 हत्याएं इस उत्तर प्रदेश में हो रही हैं। इस उत्तर प्रदेश में ऐसा कोई दिन नहीं जाता जिस दिन 10 से लेके 12 तक बलात्कार नहीं हो रहे हों। क्या हो रहा?
सपा के राज में भी होती थी, सपा के राज में भी होती थी,
मैं चित्रा जी, मैं पूरी बात करूंगा। बिल्कुल तीनों दल एक ही, क्योंकि इन्हों दल बदल बदल कर, लोग मुखौटे बदल बदल कर आ जाते हैं सत्ता में, और जिस तरह से प्रदेश को इन्होंने ढकेल दिया है, आपने देखा होगा हमारी Priyanka Gandhi कोरोना काल में जब कोई दल नहीं निकला, बहन मायावती टीवी पे भी नहीं दिखाई दी, अखिलेश जी ट्विटर पे दिखाई दिए, और योगी जी सिर्फ हमें रोकने का काम करते रहे।
2017 में भूल गए थे आप लोग। हाँ,
हम बसों का प्रबंधन करते थे, हम पे मुकदमा लिखा जाता था। आज हम लगातार उत्तर प्रदेश के हर संघर्ष में हैं। उत्तर प्रदेश की 50% आबादी जब लगा प्रियंका जी को ये मुख्य धारा में नहीं है, इनके साथ कहीं शोषण हो रहा, कहीं बलात्कार हो रहा, कहीं इनको जिंदा जलाया जा रहा, उन्होंने एक बदलाव के लिए एक क्रांतिकारी आह्वान किया। मैं पूछना चाहता हूं तीनों दलों से, क्या वो इससे सहमत हैं?
जब प्रियंका जी ने कहा कि हम विधानसभा के अंदर जहाँ कानून बनते हैं महिला शक्ति को 40 फीसदी आरक्षण देंगे, उन्होंने कहा कि ये जो बेटियाँ हैं, और ये बात उन्होंने झांसी की रानी से सीखी। जब वो झांसी की माटी पर आई, उन्होंने देखा कि वीरांगना लक्ष्मीबाई ने महिला रेजिमेंट बनाकर अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे, तो उन्होंने कहा कि हम महिलाओं को, बेटियों को मुख्य धारा में लाएँगे। और ये तीनों दल आज उत्तर प्रदेश में विनाश के लिए जिम्मेदार हैं और बढ़ते हुए अपराध के लिए जिम्मेदार हैं।
सर मैंने आपसे पूछा कि सत्रह में वो लोग क्या नजर आ रहे थे, जल्दी से एक लाइन में बोलिए सुधांशु जी, सत्रह में वो लोग क्या दिखाई दे? अच्छे लड़के थे सत्रह में अच्छे लड़के थे, बत्तीस साल पहले Congress का राज बहुत अच्छा था, अभी वो अपराधी दिखाई दे रहे हैं।
नहीं, मैं एक चीज और कहना, एक चित्रा जी, एक सबको जितना, एक सबको, सबको एक, एक टाइम में मैं केवल एक कहना चाहता हूँ, केवल नाम बदलने की संस्कृति है पूरी दुनिया के अंदर।
ए, एक लाइन में जल्दी से सर। हाँ।
झांसी और रानी बेटी और माँ के समान था, लेकिन झांसी की रानी का नाम बदलकर प्लेटफॉर्म का वीरांगना लक्ष्मीबाई कर दिया। अब सत्ताधारी दल के सांसद और विधायक कह रहे गलती हो गई, क्लैरिकल मिस्टेक हो गई।
ठीक है प्रदीप जी बुंदेलखंड के बड़े नेता हैं, इसी वजह से बार बार पूरा।
कौन से भाँग के नशे में निर्णय होते हैं उत्तर प्रदेश के?